Welcome back to my channel. मैं हूं आपकी फ्रेंड वर्षा। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे RPSC_COLLEGE_LECTURER के gk के प्रैक्टिस सेट की। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, फ्रेंड्स या शेयर कीजिए और किसी भी तरह की कोई भी क्वेरी हो तो प्लीज़ जरूर बताइएगा। स्टार्ट करते हैं आज के क्वेश्चंस को। राजस्थान में सबसे ऊंचा पर्वत शिखर किस जिले में, आपको ये बताना है। जालौर, नागौर, सिरोही या चुरू। तो देखिए, सिरोही जिले में स्थित जो गुरु शिखर है, जिसको माउंट आबू के नाम से भी जो फेमस है, राज्य का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है, जिसे जेम्स टॉड ने संतों का शिखर, जेम्स टॉड ने इसे संतों का शिखर भी कहा था। और इसकी ऊंचाई आप लिख लीजिए 1722 मीटर है। तो कौन सा है? सिरोही जिले में। कौन सा? गुरु शिखर, जो कि माउंट आबू के नाम से भी प्रसिद्ध है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, अरावली पर्वत शिखर का ऊंचा शिखर कौन सा है? अब हमें बताना है अरावली पर्वत शिखर का सबसे ऊंचा शिखर, गुरु शिखर, शेर, रीगढ़ या जरगा। तो आप सबने ये पढ़ा होगा, अभी भी मैंने आपको बताया था, सिरोही जिले में स्थित गुरु शिखर सबसे ऊंचा शिखर है, जो कि अरावली पर्वत शिखर का सबसे ऊंचा शिखर माना जाता है। तो ऑप्शन ए यहाँ पे गुरु शिखर यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। इसकी ऊंचाई अभी मैंने आपको कितनी बताई थी, 1722 मीटर। ठीक है, ये इसकी ऊंचाई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अरावली पर्वत शिखर से बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं। देखिए, घुमा फिरा के बार बार वही क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। राजस्थान में गुरु शिखर चोटी जो कि माउंट आबू की ऊंचाई कितनी है? अभी अभी मैंने आपको बताया 1722, 1724, 1750, 1780। तो राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए 1722 मीटर है इसकी ऊंचाई। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, राजस्थान में किस जिले में जरगा पर्वत है? सिरोही, उदयपुर, अलवर या फिर जयपुर। तो देखिए यहाँ पर अगर हम बात करें जरगा पर्वत की तो ये उदयपुर में स्थित है। तो ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। उदयपुर और राजसमंद के बीच में स्थित है ये जरगा राज्य, जो कि पूरे राज्य का तीसरा सबसे ऊंचा पर्वत शिखर आता है। इसकी भी आप ऊंचाई लिख सकते हैं, इसकी ऊंचाई है 1431 मीटर। कौन सा है? राज्य का ये तीसरे नंबर पे आता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, ऊंचाई के हिसाब से अरावली पर्वत की चोटियों का सही क्रम आपको बताना है। तो देखिए, शेर जरगा गुरु शिखर, गुरु शिखर शेर जरगा, गुरु शिखर जरगा शेर और गुरु शिखर अचलमण शेर। देखिए अभी अभी मैंने आपको क्वेश्चंस कराया, आप उसके बेसिस पे इजीली कर सकते हैं। सबसे ऊंचा जो पहले नंबर पे मैंने आपको कौन सा बताया था, गुरु शिखर। तो देखिए पहले नंबर पे ये तो हमारा ऑप्शन कट गया। अब गुरु शिखर ये तीन ऑप्शंस में, अभी मैंने आपको बताया तीसरे नंबर पे कौन सा आता है, जरगा। तो देखिए थर्ड नंबर पे जरगा है और जबकि इसमें सेकंड नंबर पे दिया है, इसमें दिया ही नहीं है। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, बी यहाँ पे हमारा कौन सा हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। अब आप इनकी ऊंचाई लिख लीजिए। गुरु शिखर की मैं आपको बता चुकी हूँ 722 मीटर है। फिर उसके बाद आप लिख लीजिए शेर की, तो शेर की है पंद्रह सौ।
1597 मीटर। और तीसरे नंबर पे देलवाड़ा की ऊंचाई है 1442, जो कि ऑप्शन में नहीं है, ठीक है। और जरगा उस उस राज्य का तीसरा ऊंचा पर्वत शिखर है, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर कौन सा आता है हमारा जरगा, जरगा की है हमारी 1431, ठीक है, चौथे नंबर पे है। आप ये तीसरे नंबर पर कौन सा है? देल देलवाड़ा, तीसरे नंबर पे देलवाड़ा है। पहला गुरु शिखर है, फिर शेर है, देलवाड़ा, फिर है जरगा, ये इनकी ऊंचाई है। पांचवें नंबर पे आता है सज्जनगढ़, जिसकी है 938। फिर आता है तारागढ़ की ऊंचाई जो कि है 873, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अरावली श्रेणी की दूसरी नंबर की ऊंची चोटी का नाम बताइए। अब हमें दूसरे नंबर की ऊंची चोटी का नाम बताना है। ऑप्शंस है कुंभलगढ़, नाग पहाड़, शेर, अचलगढ़। तो देखिए यहाँ पे दूसरे नंबर की श्रेणी की बात करें तो वो है हमारी शेरगढ़, जो कि अभी अभी मैंने आपको बताई थी, तो शेर यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अब यहाँ पर हमें अवरोही क्रम में बताने हैं राजस्थान की पर्वत चोटियां उनकी ऊंचाई से। जरगा, देलवाड़ा, तारागढ़, सज्जनगढ़, जरगा, शेर, सज्जनगढ़, देलवाड़ा, शेर, जरगा, सज्जनगढ़, तारागढ़ या फिर देलवाड़ा, सज्जनगढ़, जरगा, तारागढ़। अभी अभी मैंने आपको बताया, आप इजीली इसका आंसर बता सकते हैं। थर्ड यहाँ पे राइट आंसर है। पहले सेकंड नंबर पर जेर है, शेर है, फिर जरगा है, बीच में देव देलवाड़ा भी आ जाता है शेर के और जरगा के बीच में, फिर जरगा है, फिर है सज्जनगढ़ और फिर है हमारा तारागढ़, ठीक। तो ऑप्शन थे यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अरावली पर्वत की सुदूर दक्षिणी जड़ जहां से प्रारंभ होती है वह कौन सा स्थान है? पालनपुर, आबू पर्वत, अरब सागर तल या फिर गोंगुदा। तो देखिए यहाँ पर हम बात करें तो अरावली पर्वतमाला का जो उद्गम सुदूर दक्षिणतम क्षेत्र अरब सागर में स्थित जो लक्षद्वीप के मिनिकाय द्वीप से माना जाता है। कहाँ से? मिनिकाय, मिनिकाय द्वीप से माना जाता है। इसी कारण अरब सागर को अरावली का पिता भी कहा जाता है। तो आप नोट कर लीजिए, अरब सागर को क्या कहा जाता है? अरावली का पिता। तो यहाँ पे ऑप्शन थ्री जो है वो हमारा राइट आंसर हो जाएगा, अरब सागर तल। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। मध्य अरावली क्षेत्र की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? जरगा, बैराठ, तारागढ़ या फिर अचलगढ़। तो देखिए यहाँ पर अगर हम बात करें तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर थ्री, तारागढ़। मध्य अरावली क्षेत्र मुख्य रूप से अजमेर जिले में विस्तृत है। तारागढ़ इस क्षेत्र की सबसे ऊंची पर्वत चोटी मानी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं।
निम्न में से कौन सी पहाड़ियां मध्य अरावली क्षेत्र में स्थित हैं? मेरवाड़ा पहाड़ियां, रोजा भाकर पहाड़ियां, इसराना पहाड़ियां या फिर गिरवा पहाड़ियां। तो देखिए यहाँ पर अगर हम बात करें राइट आंसर की, तो देखिए इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर वन, मेरवाड़ा पहाड़ियां। मेरवाड़ के मैदान को मेवाड़ के उच्च पठार से अलग करने वाली पर्वत श्रेणी टाड़गढ़ के निकट मेरवाड़ पहाड़ियां कहलाती हैं। ठीक है, तो इसके अंदर कौन कौन सी मेरवाड़ के अंदर पहाड़ियां आती हैं? इसके अंदर आते हैं अजमेर, नागौर और भीलवाड़ा। ठीक है, तो ये सारे मेरवाड़ पहाड़ियों के अंदर आते हैं और इसको उच्च पठार से अलग होने के कारण ही इसको मेरवाड़ पहाड़ियां कहा जाता है। तो ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लसाड़ियां का पठार राजस्थान के किस जिले में स्थित है? जैसलमेर, उदयपुर, कोटा या गंगानगर। तो देखिए यहाँ पर हम लसाड़ी के पठार की बात करें तो उदयपुर इसका राइट आंसर हो जाएगा, ये उदयपुर जिले में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिस दिशा में अरावली श्रेणियों को चौड़ाई बढ़ती जाती है वह है उत्तर पूर्व से पश्चिम, दक्षिण पश्चिम, पूरब से पश्चिम, दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व या फिर पश्चिम से पूर्व। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो देखिए राइट आंसर होगा ए, उत्तर पूर्व से दक्षिण पश्चिम। अरावली श्रेणी उत्तर पूर्व से दिल्ली के समीप से दक्षिण पश्चिम से पालनपुर तक चौड़ाई लिए हुए विस्तृत है। तो आप नोट कर लीजिए, उत्तर पूर्व से तो दिल्ली आ गया और दक्षिण पश्चिम से क्या आ गया, पालनपुर यानी गुजरात का एरिया आ गया और यहाँ से दिल्ली वाला एरिया आ गया। ठीक है, और दक्षिण पश्चिम का भाग की बात करें, गुजरात में अधिक चौड़ा और विस्तृत है, जबकि उत्तर पूर्वी भाग थोड़ा कैसा सकरा है। तो ये उत्तरी भाग कैसा है, सकरा है, और ये जो वाला भाग जो है वो अधिक चौड़ा है। कैसा है, अधिक चौड़ा है। ठीक है, तो ये आप नोट कर लीजिए, कुछ चीज़ें हैं जो कि पूछी जा सकती हैं और हम इनकी क्लासेस भी करेंगे। अगर आप चाहते हैं थ्योरी क्लासेस तो हम ये सारी चीज़ें वहाँ भी आपके साथ डिस्कस करेंगे। निम्न में से कौन सा किला अरावली पर्वतमाला में स्थित नहीं है, ये बताना है। कुंभलगढ़, चित्तौड़गढ़, नाहरगढ़ या फिर गागरौन। तो देखिए अरावली पर्वत में जो स्थित नहीं है वो है हमारा गागरौन किला, जो कि झालावाड़ में स्थित है। ये अरावली पर्वत में स्थित नहीं है, क्योंकि ये कहाँ पर स्थित है, झालावाड़ में, जो कि बिल्कुल ही अलग है। तो ऑप्शन फोर यहाँ पे गागरौन हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, अब हमें यहाँ पे बताना है राजस्थान में जो हमारा खेड़ ब्रह्मा यानी कि गुजरात सीमा से खेतड़ी तक अरावली पर्वतमाला की जो लंबाई है वो कितनी है। तो ऑप्शंस है 500 किलोमीटर, 550 किलोमीटर, 600 किलोमीटर या फिर 692 किलोमीटर। तो देखिए यहाँ पर हम बात करें तो राज्य में जो अरावली पर्वत खेतड़ी जो झुंझुनू इलाके में पड़ता है, से खेड़बाड़ा जो कि सिरोही में पड़ता है, वो राजस्थान के सत्रह जिलों में टोटल फैली हुई है। इसकी टोटल लंबाई अगर की हम बात करें छह सौ बानवे किलोमीटर से 550 किलोमीटर राजस्थान में स्थित है। तो यहाँ पर हमसे पूछा गया है गुजरात से उसकी लंबाई, तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा वो होगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर टू 550 किलोमीटर। ठीक है, अरावली पर्वत श्रेणी विश्व की प्राचीनतम वलित पर्वतीय श्रेणी में भी आती है, तो आप ये भी नोट लिख सकते हैं। ये पूछा जाए कि सबसे पुरानी या प्राचीनतम वलित पर्वतीय श्रृंखला कौन सी है, तो वो है हमारी अरावली पर्वत माला। ठीक है, तो ऑप्शन यहाँ पे बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, राजस्थान में शीतकाल में होने वाली वर्षा किन कारणों से होती है, हमें ये बताना है। ऑप्शंस हैं दक्षिण पश्चिम दक्षिण पश्चिम मानसून हवाओं के कारण हो रही है, या पश्चिमी विक्षोभ के कारण, पछुआ हवाओं के कारण, या फिर हमारे यहाँ पर अगर हम बात करें तो हिमालय से टकराकर वापस लौटते मानसून हवाओं के कारण। तो हमें बताना है क्या कारण है जिसके कारण ये हमारी इस तरह की स्थिति पैदा होती है। तो देखिए यहाँ पर राजस्थान में शीतकाल के बारे में यहाँ से हमसे पूछा गया है कि किन कारणों से यहाँ पर वर्षा होती है। तो देखिए ऑप्शन यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो होगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर हमारा राइट आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर बी, पश्चिमी विक्षोभ के कारण। सर्दियों में भूमध्य सागरीय चक्रवातों के कारण उत्तर व पश्चिमी राजस्थान में वर्षा होती है, जिसे महावट या मावट कहा जाता है। यह वर्षा गंगानगर के गेहूं, जौ, चना, किन्नू, मालवा, चावल आदि फसलों के लिए बहुत कम बहुत उत्तम मानी जाती है। उत्तम पहाड़ उत्तरी पहाड़ी भागों में जो भी बर्फ गिरने के कारण या ठंडी हवाओं के चलने से उत्तरी राजस्थान में रात्रि में कई बार पाला भी पड़ता है, जिससे जो पानी होता है वो वहाँ पे जम जाता है। तो ये सारे कारण किसका वजह से होते हैं? पश्चिमी विक्षोभ के कारण। तो ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभी अभी मैंने आपको ये बताया था कि मावठ क्या है। राजस्थान के पहाड़ी क्षेत्रों में पैदा होने वाली वनस्पति, राजस्थान में शीत ऋतु में होने वाली वर्षा, सूखाग्रस्त क्षेत्रों में पशुओं के लिए उगाए जाने वाला चारा, या फिर रेगिस्तानी क्षेत्र में चलने वाली गर्म लू। तो देखिए यहाँ पर जो हमारा राइट आंसर होगा वो होगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर टू, जो कि हमारा राजस्थान में शीत ऋतु में होने वाली वर्षा को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, राजस्थान में शीतकालीन वर्षा करने वाले विक्षोभों की उत्पत्ति होती है, कैसे होती है? ऑप्शंस हैं भूमध्य सागर एवं कैस्पियन सागर के द्वारा, अरब सागर, लाल सागर या फिर बाल्टिक सागर। तो right answer option number A, ये होती है हमारी भूमध्य सागर और कैस्पियन सागर के द्वारा। तो ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान की सर्दियों की वर्षा मुख्यतः होती है उत्तरी पूर्वी हवाओं से होती है या फिर हमारी दक्षिणी पश्चिमी हवाओं से होती है, संवर्धनी संवहनी धाराओं से होती है या फिर उत्तरी पश्चिमी हवाओं से होती है। तो राइट आंसर है ऑप्शन डी, ये हमारी उत्तरी पश्चिमी हवाओं से होती है। अभी अभी मैंने आपको ऊपर डिस्कस किए थे क्वेश्चन के साथ ही, तो आप ये सारी चीज़ें नोट करके रखा करिए क्योंकि ये घुमा फिरा के बहुत इस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। नेक्स्ट है, एक हजार मिलीबार की समदाब रेखा जलवायु माह से गुजरती है, कहाँ कहाँ से? सिरोही, उदयपुर, प्रतापगढ़, झालावाड़ से, सिरोही, चित्तौड़गढ़, कोटा और बारां से, जालौर, पाली, अजमेर और करौली से, या फिर उदयपुर, चित्तौड़गढ़, कोटा और बारां से। तो देखिए यहाँ पर आपको कुछ और इन्फॉर्मेशन मैं बता देती हूँ। राजस्थान में जुलाई से सितंबर माह तक सबसे अधिक अपेक्षित आर्द्रता होती है और राजस्थान के जो जुलाई माह में एक हज़ार मिलीबार की समदाब रेखा हमारी कहाँ कहाँ से चलती है? ये चलती है हमारी सिरोही, सिरोही हो गया, उदयपुर हो गया, प्रतापगढ़ हो गया और झालावाड़ हो गया। तो अब आप देख लीजिए हमारे ये सारे जगह कहाँ पे मिल रही हैं। देखिए मैंने आपको कहा सिरोही, सिरोही इसमें नहीं है, ये ऑप्शन सी कट गया, डी कट गया, अब बचा ए और बी, और कौन सा है? उदयपुर। तो उदयपुर आप देख लीजिए यहाँ नहीं है, तो ये हो गया सिरोही, उदयपुर, प्रतापगढ़ और झालावाड़ से। लगभग नौ सौ निन्यानवे मिलीबार रेखा जालौर, पाली, अजमेर व टोंक जिलों से हमारी गुजरती है। ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में कम वर्षा का कारण अरावली पर्वतमाला के निम्न में से कौन सी स्थिति के कारण है? इसका मानसून के समांतर होना, मानसून दिशा के विपरीत होना, श्रृंखला में कटाव होना या फिर श्रृंखला वनस्पति विहीन होना। तो देखिए यहाँ पर इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर वन, इसका मानसून के समांतर होना आ, होने के कारण ये हमारे राजस्थान में कम वर्षा होती है। ठीक है, तो ऑप्शन यहाँ पे ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस दिशा में राजस्थान में वर्षा की मात्रा में वृद्धि होती है? दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व, दक्षिण पूर्व से उत्तर पश्चिम, उत्तर पश्चिम से उत्तर दक्षिण या फिर दक्षिण से उत्तर। तो देखिए यहाँ पर इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर थ्री, उत्तर पश्चिम से दक्षिण पूर्वी के कारण राजस्थान में जो वर्षा होती है वो अधिक होती है। तो ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में मानसून वर्षा की दिशा में बढ़ती है, किस दिशा में बढ़ती है? दक्षिण पूर्व से उत्तर पूर्व, दक्षिण पूर्व से उत्तर पश्चिम, उत्तर पश्चिम से दक्षिण पूर्व या फिर दक्षिण से उत्तर। तो अभी अभी ये भी मैंने आपको जैसे डिस्कस किया था, जब हम राजस्थान में मानसून की वर्षा की दिशा की बात करते हैं तो वो हमारे दक्षिण पूर्व से उत्तर पश्चिम की ओर चलती है। ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा।
तो ये थे हमारे आज के क्वेश्चंस। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और किसी भी तरह की कोई भी क्वेरी हो तो प्लीज़ ज़रूर बताएगा। तो नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं आपसे और भी अच्छी वीडियोज़ के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।